नमस्कार, ACN Bharat पर आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं HEMANT SHARMA। आज हम बात करेंगे EDCUATION TALK में परीक्षाओं की। एक दिवसीय जो परीक्षाएं होती है उसमें कई गफलत होती है और बच्चे ये तय नहीं कर पाते कि क्या उन्हें करना चाहिए, कैसे उसकी प्रिपरेशन की जाए, किस तरह से आगे बढ़ा जाए। इन्हीं सब बातों को लेकर हम बात करेंगे श्री गौरव पाठक जी से। गौरव पाठक जी kautilya academy से हैं और वे इन्हीं परीक्षाओं को लेकर बच्चों को तैयारियां करवाते हैं। लगातार वे एजुकेट करते हैं, मोटिवेट करते हैं, पढ़ाते हैं और उन्हें आगे बढ़ाने का कार्य करते हैं। गौरव जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है EDCUATION TALK में।
Thank you so much.
जी सर, किस तरह से ये प्रिपरेशन की जाए, बच्चे को किस दिशा में आगे बढ़ना बढ़ना चाहिए, उसे लेकर क्या गाइड करेंगे आप?
तो सर, हम जब किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, हम किसी भी फील्ड में जाते हैं, जब आगे बढ़ते हैं, तो वहाँ एक चीज़ सबसे ज़्यादा समस्या वाली बात रहती है कि हमारा कंसंट्रेशन नहीं बनता है।
जी जी बिल्कुल
और कंसंट्रेशन ना बनने का केवल एक ही कारण होता है कि आपको उस चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है।
जी।
तो जब तक आपका इंटरेस्ट नहीं होगा ना, तब तक कंसंट्रेशन नहीं बन सकता। तो हम ट्वेल्थ में हैं, हम या कॉलेज में हैं, जब भी हम किसी के लिए आगे बढ़ रहे हैं तो सबसे पहले हम ये देखें कि हमारा इंटरेस्ट कहाँ है।
ठीक बात है जी।
अगर आपका इंटरेस्ट उसमें रहेगा ना, उस सब्जेक्ट में, तो आप जिस एग्जाम के लिए भी जा रहे हैं, अगर इंटरेस्ट रहेगा तो कॉन्सेंट्रेशन हमेशा बना रहेगा। और अगर इंटरेस्ट नहीं रखे, एग्जैक्टली, हाँ, आपकी रुचि होना बहुत जरूरी है।
बिल्कुल, आपकी रुचि जिस विषय में हो उसी रुचि के आधार पे हमें जी
अगर आपकी उस सब्जेक्ट में रुचि नहीं होगी, उस विषय में रुचि नहीं होगी, तो वहां पर ध्यान लगना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है।
सब्जेक्ट का चयन भी उसी आधार पे किया जाना चाहिए, लेकिन उसका प्रिपरेशन कैसे शुरुआत की जाए, उसका प्रिपरेशन कैसे किया जाए?
हाँ जी, जरूर। तो जब भी आप बारहवीं पास करके आगे बढ़ते हैं या बारहवीं आप सब्जेक्ट चुनते हैं, तो आपको वही सब्जेक्ट चुनना चाहिए जिसमें आपका इंटरेस्ट हो, ना कि वो सब्जेक्ट चुनना चाहिए जो आपके घर वाले बोल रहे हो या किसी दोस्त ने बोला हो या किसी के देखा देखी आपने सब्जेक्ट चुन लिया हो, तो फिर आगे आपको कॉन्सेंट्रेट करने में दिक्कत होगी।
जी
लेकिन अगर इनिशियली आपने अपने इंटरेस्ट के साथ अगर सब्जेक्ट चुना है तो हो सकता है कि आगे थोड़ी समस्या आपको आएगी, लेकिन अगर आपका इंटरेस्ट है तो कंसंट्रेशन भी बना रहेगा और डेफिनेटली आपको सक्सेस भी मिलेगी।
जी जी। वनडे एक्जाम यानी इस तरह की जो प्रतियोगी परीक्षाएं कहलाती है, उसमें अलग अलग तरह की है, चाहे पुलिस विभाग में जाना हो, चाहे आपको बैंकिंग सेक्टर में जाना हो या फिर फौज में जाना हो, ऐसी कई परीक्षाएं हैं।
जी
उन परीक्षाओं को लेकर किस तरह से चयन किया जा सकता है, कैसे आगे बढ़ा जा सकता है?
सर, वनडे एग्जाम्स बेसिकली ये टर्म का मतलब ये है कि एक दिन में जो एग्जाम होता है, चाहे प्रीलिम्स हो चाहे मेंस हो, इसका एक ही दिन में होता है।
जी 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 जी
इसके अलावा एमपीपीएससी, यूपीएससी जो होते हैं उनके पहले दिन प्री होता है, फिर नेक्स्ट दिन मेंस होता है, मेंस के छः सात पेपर होते हैं, तो ज़्यादा टाइम लगता है।
जी जी जी
तो एक दिन में जो पेपर होता है उसे वनडे एग्जाम कहा जाता है।
जी
अब इसमें अलग अलग कैटेगरीज होती हैं। बैंकिंग में जा सकते हैं आप, एसएससी के थ्रू आप सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी कर सकते हैं, आप एमपीएसआई के थ्रू मध्य प्रदेश पुलिस में जा सकते हैं, आप सीपीयूएसआई के थ्रू सेंट्रल पुलिस में जा सकते हैं, जो हमारी पांच पैरामिलिट्री होती है, सीआईएसएफ, बीएसएफ, आईटीबीपी, एसएसबी, उनमें जो हमारी पांच पैरामिलिट्री है, आप वहां पर एसआई की पोस्ट के लिए जा सकते हैं।
हम्म, जी जी
इसके अलावा यूपीएससी का एक एग्जाम होता है सीएपीएफ, उससे आप डायरेक्ट असिस्टेंट कमांडेंट की पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म, बहुत मतलब प्रतियोगिता और कंपटीशन की बात करें तो ऐसी एग्ज़ाम में चयन के आधार क्या होते हैं और किस तरह से ये कहा जा सकता है कि चयनित होने के क्या चांसेस होते हैं, उसे क्या कहें?
जी सर 80 परसेंट एग्जाम्स जो आज की डेट में होते हैं सारे आपको केवल ग्रेजुएट होना जरूरी है।
जी।
आप किसी भी फील्ड से ग्रेजुएट हैं, चाहे आप बीए हैं, चाहे बीकॉम है, चाहे बीबीए है, आपने किसी भी फील्ड से ग्रेजुएशन किया है तो आप उस एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
जी।
20 परसेंट एग्जाम ऐसे होते हैं जैसे एसएससी जीडी जिसके भी पोस्ट निकली हुई है, मध्य प्रदेश की कुछ गवर्नमेंट एग्जाम्स निकालती हैं, उनमें ट्वेल्थ के बाद भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी जो एज लिमिट है वो तेईस साल रहती है।
जी। बिल्कुल।
अभी कोविड की वजह से सरकार ने दो साल और बढ़ा दिया उसको, तो पच्चीस साल तक कर दी गई है।
बिल्कुल, मेरा अगला प्रश्न भी यही होने वाला था कि क्या कोई एज लिमिट भी इसमें होती है या नहीं। लेकिन यदि ऐसी एग्ज़ाम हम लोग देते हैं या कोई स्टूडेंट देता है, उसके बाद उसके चयन को लेकर तो एक संशय बना ही रहता है, और ना हो ऐसा चयन तो उसके लिए क्या किया जा सकता है, उसे आगे बढ़ने के लिए और क्या प्रिपरेशन करना चाहिए, उसे किस दिशा में जाना चाहिए?
सर अगर आप इनिशियली तैयारी स्टार्ट करते हैं तो पहला ट्वेल्थ वाले जो एग्जाम होते हैं उनकी एज लिमिट होती है तेईस साल, और जो ग्रेजुएशन वाले एग्जाम होते हैं उनकी एज लिमिट होती है अट्ठाईस साल या पच्चीस साल।
जी। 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 जी।
और अगर आप ओबीसी से हैं तो आपको तीन साल का रिलैक्सेशन है, और एस सी से हैं तो पाँच साल का रिलैक्सेशन है आपके पास।
बिल्कुल।
तो अगर आप इनिशियली तैयारी कर रहे हैं और तेईस साल वाले एग्जाम में आपका नहीं हुआ है तो आपके पास एक अगला और और है, आप थोड़ी सी अच्छी तैयारी करके पच्चीस साल वाले जब अट्ठाईस साल तक एज लिमिट है आप वहां तक भी एग्जाम दे सकते हैं।
क्या इन एग्ज़ाम्स के लिए कोई कोचिंग क्लास ज्वाइन करने की आवश्यकता होती है या खुद का कोई एक सिलेबस अपने हिसाब से तय करके या फिर उससे आगे बढ़ा जा सकता है? किस तरह का गाइड करेंगे आप लोग?
सर हर व्यक्ति की क्षमता पर निर्भर करता है।
जी। जी।
अगर आपकी क्षमता अच्छी है, आपको लगता है आप पढ़ाई में अच्छे हो, आप सेल्फ स्टडी कर सकते हो, आप अपनी स्ट्रेटेजी खुद बना सकते हैं, आपके पास सिलेबस की पूरी लिस्ट है, आपको किसी ऑरा की जरूरत नहीं है, आपको एक एटमॉस्फेयर की जरूरत नहीं है, आप खुद ही पढ़ पा रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको किसी कोचिंग की जरूरत नहीं है।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल। लेकिन स्ट्रैटेजी क्या होना चाहिए पढ़ाई को लेकर?
लेकिन
स्ट्रैटेजी किस तरह से बच्चों को बनाना चाहिए, किस तरह?
सर स्ट्रैटेजी क्या होता है, आपके पास डूस और डोंट्स आपके होने चाहिए कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है।
जी। जी।
आपने डिसाइड किया कि अगले छः महीने आपका कोई एग्जाम है, उस एग्जाम को आपको क्रैक करना है, तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी जो दिनचर्या है उस दिनचर्या में क्या ऐसा कोई काम तो नहीं है जो आपके लक्ष्य के लिए ज़रूरी नहीं है। अगर आप उसे कंटिन्यू छः महीने तक कर रहे हैं तो आप पीछे चले जाएंगे, और अगर आप अपने डूस को ध्यान रखेंगे और डोंट्स को भी ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली छः महीने में या एक साल में आप एग्जाम क्रैक कर सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, बहुत अच्छी बातचीत है और बहुत अच्छे सुझाव आप दे रहे हैं लगातार। लेकिन एक जो कमी नज़र आती है, लाखों करोड़ों बच्चे यदि किसी एग्ज़ाम को लेकर तैयारी कर रहे हैं और उसकी एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो ऐसे में सबसे बड़ा एक संशय की स्थिति आती है मोटिवेशन को लेकर। आजकल बच्चों को मोटिवेट करने की आवश्यकता होती है। खुद में मोटिवेट कैसे रहें, किस तरह से वे अपने आप को बूस्टअप रखें, कैसे एग्ज़ाम को लेकर तैयारियां करते रहें, उसके कुछ टिप्स बहुत आवश्यक है सर।
सर क्या होता है, स्कूलिंग से जो हम स्टडी पढ़ रहे हैं, मतलब स्कूलिंग की जो हमने टेंथ तक पढ़ा हुआ है, और सबसे अच्छी बात यह है कि जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं, इवन हम यूपीएससी की एमपीपीएससी की बेसिक की बात क्यों ना कर लें, उन एग्जाम्स में भी जो हमारा टेंथ तक का सिलेबस है वही पूछा जाता है।
जी। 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 जी।
तो जो बच्चे शुरू से अच्छा पढ़ते आ रहे हैं, अगर आप पाँचवीं छठवीं में अभी हैं, आठवीं में हैं, नौवीं में हैं, अगर आप अभी से अपना बेस स्ट्रॉन्ग कर लेंगे और दसवीं तक का आपका बेस बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो ट्रस्ट मी आगे एग्जाम बहुत आपको आसान लगेंगे।
जी। बिल्कुल।
आप अभी जितनी चीज़ों को छोड़ेंगे फिर आगे आपको वहाँ इतनी दिक्कत आएगी।
जी।
बेसिकली मोटिवेशन बनाने का एक ही तरीका होता है, अपने छोटे छोटे एम डिसाइड कीजिए, उन एम्स को अचीव कीजिए और खुद मोटिवेटेड रहिए।
बिल्कुल, खुद के मोटिव, बिल्कुल।
मोटिवेस मोटिवेशन मतलब कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि आप किसी और से मिलेगा। सेल्फ मोटिवेशन सबसे ज़्यादा जरूरी होता है।
सही बात है। यस, किसी भी एग्ज़ाम के लिए तो वाकई में।
आपने कोई चीज़ डिसाइड की और आपने वैसा कर लिया तो आप मोटिवेटेड रहेंगे।
जी।
किसी के दूसरे के बोलने पर अगर मोटिवेशन हो आ गया, वो पंद्रह बीस मिनट आधा घंटे का चलेगा, उसके बाद आप भूल जाएंगे।
क्या बात है। ज़रूर।
आपने खुद टारगेट डिसाइड किया, उसको अचीव किया, तो ये सेल्फ मोटिवेशन है, ये आपको आगे बढ़ाएगा और आप खुद में मोटिवेट होना सीख जाएंगे।
बिल्कुल सही बात कही सर आपने, क्योंकि यदि सेल्फ मोटिवेट यदि रहेंगे तो आप लगातार अपनी हर चुनौतियों को पार करने में सक्षम भी रहेंगे और आगे बढ़ने में कहीं आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। आजकल देखा जाता है सर कि ज़्यादातर सिलेबस या ज़्यादातर परीक्षाएं जो है वो इंग्लिश मीडियम के माध्यम से की जाती है।
जी जी
हिंदी मीडियम के छात्र उसे कैसे पार करें या कैसे उसकी तैयारियां करें, किस तरह से आगे बढ़ें, इसको लेकर किस तरह की बात थी?
सर, बेसिक ग्रामेटिकल क्या होता है, जब भी आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आज की डेट में इतने सारे एग्जाम्स हैं, बच्चों को ये पता नहीं होता कि हमें किस एग्जाम की तैयारी करना चाहिए।
जी। जी। जी।
सबसे पहला पहले अपना एजुकेशन बैकग्राउंड देखिए, उस हिसाब से एग्जाम चुनिए।
जी।
अगर आपको लगता है कि आपका इंग्लिश वीक है तो बहुत सारे ऐसे एग्जाम हैं जिनमें हिंदी पूछी जाती है, उनको चुनिए आप।
बिल्कुल।
जैसे अगर आपको लगता है आपका मैथ्स वीक है तो उन एग्जाम को चुनिए जिनमें मैथ्स कम पूछा जाता है, सिंपल मैथ्स पूछा जाता है।
जी।
मैं ये नहीं कहूँगा कि मैथ्स करना बहुत कठिन है या बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, लेकिन एक बार आपको अपनी स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी। आपको लगता है कि आपका इंग्लिश वीक है तो अभी एसएससी जीडी का एग्जाम आया हुआ है, उसमें चार सब्जेक्ट हैं सर, मैथ्स है, रीजनिंग है, जीके है और इंग्लिश आइदर हिंदी है।
जी।
तो या तो चाहे आप हिंदी अटेंड कीजिए या तो चाहे आप इंग्लिश अटेंड कीजिए।
जी।
तो अगर आपका हिंदी स्ट्रांग है तो आप ऐसे एग्जाम दीजिए।
पर लेकिन इंग्लिश का फोबिया भी है सर छात्रों में, वो कैसे दूर हो?
सर गवर्नमेंट जॉब्स में सबसे अच्छी बात यह है कि किसी भी एग्जाम में गवर्नमेंट जो इंग्लिश का फोबिया होता है, फोबिया बेसिकली स्पीकिंग में है, वो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की वजह से है।
जी। जी। ठीक बात है।
ग्रामेटिकल चीज़ें ऐसी हैं, अगर आपने ग्रामेटिकल चीज़ें पढ़ ली, थोड़ी सी उनकी प्रैक्टिस कर ली, तो उनको सीखा जा सकता है।
एक बार समझ आ जाए तो उसमें दिक्कतें नहीं होती है फिर।
हाँ जी सर।
ऐसे ही गणित को लेकर भी कहा जाता है कि गणित अपने आप में इतना बड़ा फोबिया है, जिसे समझ आ गई उसके लिए तो बहुत अच्छा है, सरल है, लेकिन जिसे समझ नहीं आई उसका गणित अंकों में भी बिगड़ जाता है, उसको कैसे दूर किया जाए सर?
सर सबसे पहले तो यही हटाना है कि मैथ्स जो है ना कि केवल एक सब्जेक्ट नहीं है, मैथ्स अपने आप में एक लाइफ है।
जी।
अगर आपका मैथ्स अच्छा होगा ना तो आपके लाइफ में कैलकुलेशंस भी अच्छे होंगे।
सही बात,
तो मैथ्स अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, मतलब केवल एग्जाम के लिए नहीं, लाइफ के लिए मैथ्स होना अच्छा होना बहुत स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है।
ठीक बात है। जी।
पहली बात यह है कि मैथ्स एक बेसिक से आप बनाना स्टार्ट कीजिए।
जी।
सिक्स का बनाइए, सेवन्थ का बनाइए, एट्थ का बनाइए, नाइन्थ का बनाइए, टेंथ का बनाइए। अगर बेसिक से मैंने आपको बताया ना, जैसे आपने सिक्स का कोई टॉपिक डिसाइड किया, ये टॉपिक आपको पढ़ना है, अब आप इतने बड़े हो गए तो सिक्स का मैथ्स पढ़ने में शर्म तो आएगी, लेकिन एक बार अगर स्टार्ट करेंगे और उसको पढ़ लेंगे तो आप मोटिवेट रहेंगे कि मेरे को
बिल्कुल। जी। ठीक बात है। यदि शुरुआत से एक बार फिर शुरू की जाए तो मुझे लगता है कि बहुत आसानी से समझा जा सकता है क्योंकि <laughs> ठीक बात है, बिल्कुल।
सर यहाँ शुरू से ही शुरू करना होगा।
सेल्फ स्टडी के लिए किस तरह के प्रिपरेशन किया जाना चाहिए, किस तरह से आगे बढ़ना चाहिए, क्या टिप्स हो सकते हैं, गुरु ज्ञान क्या हो सकता है?
सर सेल्फ स्टडी बेसिकली ये है कि आपको सबसे पहले अपना पूरा सिलेबस उठाना है, उस सिलेबस के कंटेंट डिसाइड करने हैं और आपको डिसाइड करना है कि तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने बाद जब भी आपका एग्जाम है, जैसे फॉर एग्जांपल अभी दो महीने बाद एसएससी का एग्जाम है, तो उस एग्जाम को अगर आप डिसाइड कर रहे हैं तो आप डिसाइड करो आपके पास साठ, सत्तर, अस्सी दिन है।
जी। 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 हम्म,
अस्सी दिन में जितने भी आपके टॉपिक्स हैं उन टॉपिक को डिवाइड करो।
जी।
एक दिन में पाँच या छः टॉपिक अगर आते हैं तो आपको ये डिसाइड करना है छः टॉपिक हमें रोज खत्म करने हैं।
जी।
तो चौबीस घंटे के अंदर वो अगर छः टॉपिक खत्म हो रहे हैं तो आप मोटिवेटेड रहेंगे और आपकी स्ट्रेटेजी एकदम प्रॉपर वर्क करेगी।
बिल्कुल।
और सबसे पहले आपको समझना होगा कि आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस क्या है। जो आपकी स्ट्रेंथ है उसको बनाए रखना है और जो वीकनेस है उसको धीरे धीरे कम करना है।
क्या बात है। एक गुरु मंत्र की आवश्यकता है। गौरव भाई, हम चाहेंगे कि जो छात्र हमारा ये कार्यक्रम देख रहे हैं, जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो कहीं ना कहीं आगे चलकर एग्ज़ाम देने के मूड में हैं, उनको लेकर आपका क्या गुरु मंत्र होगा?
जी सर। सर मैं सबसे पहले तो ये कहूँगा कि अपने आप में ना कभी भी आपको लगे कि मेरे में कोई वीकनेस है तो मेरे पास बहुत सारी ऐसी स्टोरीज हैं जिनको मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, बताइए सर आप।
मैं एक ऐसे पर्सन को जानता हूँ सर जिसके कलाई के आगे हाथ नहीं है, मतलब इसके पंजे नहीं है।
जी। ओह,
उसने सर दो बार एमपीपीएससी का मेंस लिखा है ऑब्जेक्टिव क्लियर करके।
अरे वाह, क्या बात है।
मैं एक ऐसे इंसान को जानता हूँ जिसके सर फेस जला हुआ है, वो ब्लाइंड है और उसने एक बार कलाई का एग्जाम क्वालिफाई किया और मेंस क्वालिफाई किया है।
ये उदाहरण है हम लोगों के पास। जी। जी। अरे क्या,
मैं एक अभी के अपने स्टूडेंट को जानता हूँ जो एक टोल नाका पे जॉब करता है, रोज छः किलोमीटर साइकिल से आता है और वापस जाता है और अपनी फ़ीस खुद पे कर रहा है और खुद रात को पढ़ता है, एटीएम में बैठ के पढ़ता है और उसने फर्स्ट अटेम्प्ट में एग्जाम क्वालिफाई किया है।
जी, क्या बात है।
तो ऐसे ऐसे लोग लाइफ में हैं, तो जो आप सोच लेंगे वो आप कर पाएंगे। अपने आप पे भरोसा कीजिए, आप कर सकते हैं।
यही गुरु मंत्र है कि आप केवल अपने आप पर भरोसा कीजिए और उसी के आधार पर आगे बढ़िए। सेल्फ मोटिवेटेड रहिए, अपने लक्ष्य को निर्धारित कीजिए और उसी को ध्यान में रखकर, जैसे अर्जुन ने मछली की आंख देखी थी, उसी प्रकार आगे बढ़ते रहिए। आप भेद सकेंगे, आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकेंगे और आगे बढ़ सकेंगे। गौरव जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने EDCUATION TALK में हम लोगों से चर्चा की, दर्शकों तक अपनी बात पहुंचाई, एजुकेशन को लेकर बहुत अच्छे गुरु मंत्र दिए।
Thank you so much.
हम अगले कार्यक्रम में एक बार फिर किसी नए सब्जेक्ट को लेकर किसी नए गुरु के साथ आपसे रूबरू होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।